आरेसस प्रमक मोहन भागत द्वारा आने वाले 15 सालों में अखंड भारत के वक्तव्यका स्वागत करते हुए वह पद्देख्षय प्रविंत उग्णिया ने कहा कि अभी उनका वच्ण देने का समय चरा किया है अब वक्त है उनका वच्णों की पूर्ती करने का वही आगे ब हंकिया आज से दस वर्स पहले लाउड स्पीटर फिकर भंगा हटाने की मांग इसी माराश में हमने करवाई थी और पिछले दो वर्सों से उत्तर प्रदेश में यह मांग हमारे दवरा चल रही है तो मैं चाहूंगा कि पुरे देश में मस्जिदों से लाउड स्पिकर हट और कान के डॉक्टरों का थोड़ा बिजनेस कम हो क्योंकि लाउड स्पिकर के कान फिर सुनना कम होगा जाता तो कान के डॉक्टर पर जाना पड़ेगा दूसरा मुझे बताना है कि हमारे सनमानिनिय मोहंजी भागवत ने कहा कि पंद्रह वर्स में अखंड भारत हो जाएग मैं मोहंजी के ये वक्तवे का स्वागत और समर्थन दोनों करते हैं मेरा दड़ विश्वास है कि मोहंजी अपने ही जीवन में अखंड भारत बनता हुआ देखेंगे पर मोहंजी को मैं याद दिलाता हूँ कि सत्ता में नहीं है तब वचन देना होता है तो मोहंजी अब वचन देने का आपका अधिकार पुरा हो गया है क्योंकि आपके स्वागत समर्थन करते हुए साथ वर्सों से कश्मीर के हिंदों को नहीं बसाया है एक महिने में कश्मीर के हिंदों को बसाये और मोहन जी भागवत समर्थन कश्मीर घाटी के गाउं में कश्मीरी हिंदों के साथ एक रात रहे यह अखंड भारत का पहला कदम होगा दुसरा कदम पी ओ के पाक अधिकुरुत कश्मीर पर कबजा करो और मोहन जी वहां जाकर संग की साखा लगाओ प्रविंड तोगडिया यह साखा में नमस्ते सदा वतसले करने के लिए आएगा मैं सुइंशक के नात्याप सरसंग चालग पर पियो के में संग की साखा लगाओ मोहन जी सरसंग चालग सालामी प्रणाम ले और प्रविंड तोगडिया खड़ा होकर प्रणाम करे ये पियो के में करवाओ दुसरा चरण है ये छे महिने में पूरा करो भारत की पंदरलाग की सेना है रोसिया युक्रेन में घुश सकता है तो पियो के तो हमारे बाप का है घुशो और तिसरे चरण में पाकिस्तान पर ह आप जाओ, आपके टैंक जहां से गुजरेती हो, उनको सफाई करने का काम प्रविन तुगडिया आपके पीछे करेगा. आपके टूल